ये है हमारा फर्स्ट रिसोर्स पैक यानी शेडर। हे दोस्तों, स्वागत है आपका नई वीडियो में। थोड़ा सा इंट्रो रह गया था मेरा तो। आ, आज हम Shaders का शोकेस करने वाले हैं। तीन ही है इसलिए क्योंकि मेरे को कोई आइडिया नहीं कि आपका क्या रिस्पॉन्स रहने वाला है। तो मैंने मैं जो तीन यूज़ करता हूँ जो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं वो आ, करें मैं शोकेस करने वाला हूँ। अगर आ, आपको पसंद आई वीडियो तो आ, अच्छा रिस्पॉन्स आएगा तो मैं और भी इस तरह के वीडियो बनाऊंगा। ये वो फायरवर्क्स वाली वीडियो आपने देखी नहीं होगी तो देखो, वही सेटअप लगा के रखा। ये मेरा क्रिएटिव वर्ल्ड है, मतलब कॉपी है इसकी वर्ल्ड की। यहाँ पे मैं एक्सपेरिमेंट्स करता हूँ सारे बेल्ट्स वगैरह की, ठीक है, मतलब यूट्यूब के लिए। तो देख सकते हो नाइट में इतना अमेजिंग है, देख सकते हो ये लाइटिंग देख सकते हो। मेरा थोड़ा सा ये है रेंडर डिस्टेंस कम है इसलिए, ताकि मैं लैग ना करे। आपको लगेगा कि Shaders का लैग है, पर नहीं, अगर अगर मैंने रेंडर डिस्टेंस बढ़ा के रखा हुआ तो। अगर मैं इनसाइड भी दिखाऊँ सारे ब्लॉक्स के टेक्सचर्स देख सकते हो, ये बहुत अमेजिंग टेक्सचर है। और लाइटिंग भी बहुत ज़्यादा ब्राइट वगैरह, अगर आपको कोई ब्राइट, अरे मैं भूल गया था मैं क्रिएटिव में, ब्राइट वगैरह आपको लाइटिंग वगैरह चाहिए, मतलब मस्त दिन के टाइम भी बहुत ज़्यादा लाइटिंग वगैरह देख सकते हो। ये लीव्स वगैरह भी वेव करते हैं, इनके वाइन्स है रखे हुए तो भी वेव कर रहे वो। और ये वाटर बबल्स तो बहुत अमेजिंग दिखते हैं। ये देख सकते हो कैल्प ब्लॉक वगैरह का टेक्सचर और सारे लाइब्रेरी इसका भी टेक्सचर देख सकते हो। ये मैंने थोड़ा सा ग्लो लाइकन लगाया उसके ऊपर। और देख सकते हो फ्लावर पॉट में भी रखा हुआ प्लांट जो है फ्लावर, वो भी वेव करता है रखा हुआ भी। और ये देख सकते हो टेराकोटा कैसा दिखता है इसमें। और ये ग्लास के अंदर की लाइटिंग और ये सब कैसे दिखती है। ये रहा सन राइज अगर खुलेगा तो <laughs> ये देख सकते हो बहुत अमेजिंग टेक्सचर है। ज़्यादा कुछ शटर्स वगैरह नहीं, मतलब फ्रेम्स में इशू नहीं है। और अगर मैं आपको कहीं पे पानी वगैरह दिखा सकूँ, हाँ लावा और पानी दोनों एक जगह पे है, देख सकते हो। वाटर सबसे अमेजिंग है इसका, बहुत ज़्यादा वेवी भी और ब्राइट भी है। और जिस जितना आप डार्क मतलब नीचे जाओगे उतना वो डार्क होते जाएगा। रियलिस्टिक है और ब्राइट भी है उसी टाइम पे, और नॉर्मल वाटर की तरह है। अगर आप देख सकते हो लीव्स ये देख सकते हो बहुत ही वेवी है और रियलिस्टिक वाला फील देते हैं, जैसे जावा एडिशन में होता है। अगर मैं आपको लावा वाला भी टेक्सचर दिखाऊं, देख सकते हो ज़्यादा वियर्ड नहीं है, थोड़ा सा वनीला फ्लेवर भी है और थोड़ा सा कस्टम टेक्सचर भी है। मतलब ये टेक्सचर पैक नहीं, रिसोर्स पैक है, तो आपको मतलब बिहेवियर पैक वगैरह की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको रिसोर्स पैक ये होगा। आप शायद देख सकते हो कितना ब्राइट और अमेजिंग है। नेचुरल सा लुक के साथ थोड़े से कलर्स भी अच्छे हैं। अगर मैं आपको रेन वगैरह में दिखाऊं तो रेन में ये पूरा आर टी एक्स ही हो जाता है, पता नहीं कैसे। ये सबसे अमेजिंग लगा मेरे को। अगर आप एक एंगल से ब्लॉक टेक्सचर्स देखोगे, मैं आपको दिखाता हूँ, ये अभी थोड़ा स्टार्ट हो रहा है, ये देख सकते हो धीरे धीरे करके ये आर टी एक्स की तरह चेंज हो चुका है। अगर मैं आपको किसी ब्लॉक पे शाइन वगैरह दिखाऊं, ये देख सकता है एंगल में ये पूरा का पूरा वो आर टी एक्स वाला फील दे देता है। इसलिए ये मैं पर्सनल ये बहुत टाइम से I guess मैंने सर्वाइवल सीरीज़ जब से माइनक्राफ्ट खेलना चालू किया था, देख सकते हो इस पर भी है, तब से ये शेडर मेरे पास है और मैं इसके डिफरेंट डिफरेंट वर्जन ही देख सकते हो। डीप स्लेट पे भी इसका ये है। इजी डाउनलोड, आपको कुछ नहीं करना, मैं डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट में लिंक दे दूंगा जो आप इनके वेब पेज पे पहुंच जाओगे, तो वहीं से इजी डाउनलोड है, बस बता देना नहीं हुआ तो। सेकंड है अपना Fused Vanilla Shaders. इसमें एक वेनिला एन्चेंट है और ये रियलिस्टिक स्काई, मतलब दो तरह के स्काई है और दोनों भी अच्छे हैं। वैसे वेनिला वाला भी बहुत ज़्यादा थ्री डी वाले टेक्सचर में देख सकते हो, क्लाउड वगैरह इनके थोड़े से मोटे मोटे बड़े बड़े ह्यूज क्लाउड्स है, वो तंग भी नहीं करते। देख सकते हो शेडोज़ यानी शेडो यानी कि क्या बोलते हैं उसे, लाइट का रिफ्लेक्शन जो होता है वो बहुत ज़्यादा स्प्रेडेड है और ब्राइट इनफ है कि आप इजीली लाइट और थोड़ा सा लाइट पे ऑरेंजिश टोन है ताकि आप वो रियलिस्टिक लाइट लगे। जैसे इसमें सी लैंटर्न में वाइट टोन है और लैंटर्न में येलो टोन है ताकि वो रियल लगे, सारे के सारे कलर्स देख सकते हो। ज़्यादा इनफ ब्राइट नहीं, मतलब इतना इतना ये नहीं लगेगा आपको बहुत ज़्यादा ब्राइट, आपको नॉर्मल सा वनीला वाला फील भी आएगा और फेडेड लुक भी आएगा। देख सकते हो ये वेव भी होते हैं, तो जावा वाला जैसा होता है वैसा है। मैं आपको टेराकोटा वगैरह भी दिखाऊं तो देख सकते हो, एकदम रियलिस्टिक ये है। इससे भी रियलिस्टिक लाइट आती है, मतलब ये थोड़ा सा तो भी डार्क नहीं है। एक और जो होते हैं जिससे लाइट वगैरह है देख सकते हो, मैं रेड वगैरह जो टॉर्च होती है, मतलब जो रेड लाइट होती है वो भी बहुत ज़्यादा ब्राइट ही दिखती है। और ये वाटर इनका सबसे अमेजिंग लगता है ऊपर से, क्योंकि अंदर तो इतना ब्राइट नहीं है, रियलिस्टिक वाला है लुक, पर जो ऊपर होता है वो कुछ लोग को ट्रांसपेरेंट वाटर जो होता है वो येलो ब्लू ब्लू वाला टेक्सचर पसंद नहीं आता। देख सकते हो ब्राइट कलर्स है, वाइब्रेंट कलर है, बहुत अमेजिंग टेक्सचर्स है, देख सकते हो ग्रास वगैरह का कलर भी आप देख सकते हो। बारिश है फिर भी इनफ ग्रीन है। अगर मैं ये वेदर क्लियर करके दिखाऊं, क्योंकि वेदर क्लियर होती ही इनफ ये हो जाता है। अगर मिड नाइट दिखाऊं तो देख सकते हो सबसे बेस्ट वेनिला स्काई है नाइट वाला, और मून भी थोड़ा सा देख सकते हो फेडेड वाला है, और सारे फेज़ है इसमें। और और आप नोटिस करोगे कि स्टार्स जो है स्टेबल नहीं है, ट्विंकलिंग स्टार्स है सारे। और ये जो लाइट है ये मेरे को सबसे बेस्ट लगी। आप यहाँ पे अपना विलेज देख सकते हो, अगर आपने अच्छे से लाइट किया आपका कोई बिल्ड होगा। आप यहाँ पे मैप में सबसे बेस्ट लगेगा ये, देख सकते हो कितना अमेजिंग है। अगर मैं आपको नेदर में भी दिखाऊं, नेदर भी इतना अमेजिंग दिखता है, देख सकते हो। फेड वाली लुक है, अमेजिंग वाली। जैसे कुछ कुछ इसमें फेड लुक में फॉग डाल देते हैं, पर ये फॉग वाला नहीं है। ये एक्चुअल कॉन्ट्रास्ट कम करके जो फेड आता है, जो एक्चुअल फेड होता है वो लुक है, और अमेजिंग लुक है, देख सकते हो। नेदर बिना लाइट के भी कितना अमेजिंग दिखता है। और देख सकते हो घास वगैरह। और ये अगर मैं हब में जा, मतलब ऊपर जाके दिखा, हब नहीं है ये, छोटू सा ही बना है मैंने, बस खोद दिया है, पर वे वगैरह बना है। सर्वाइवल सीरीज़ आप नहीं देखते हो इसलिए मैंने बंद कर दी वो। देखते हैं अभी एस एम पी में कितना ही करते हो। ये है सबसे लास्ट वाला Shaders हैप्टिक, ये इसमें तीन आते हैं पर तीन पता नहीं चलते नहीं है। और ये देख सकते हो आप अभी से ही इसके इफ़ेक्ट दिखने लग जाते हैं। इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा है, ट्वेंटी वन एम बी का है, लैग नहीं है इतना। और दो तरह के आते हैं, एक परफॉर्मेंस और ये। आप देख सकते हो इनका कस्टम फॉन्ट है जो कि बहुत अमेजिंग दिखता है। मतलब आप वैनिला फॉन्ट से तंग आ चुके हैं, आपको कुछ अमेजिंग सा और सिंपल मिनिमल फॉन्ट चाहिए तो आप ये वाला Shaders यूज़ कर सकते हो। देख सकते हो ये बहुत ज़्यादा ब्राइट है, ब्राइट है नहीं कि मैं नाइट विजन लगा हुआ है इसलिए ब्राइट है, पर देख सकते हैं सारे टेक्सचर्स वगैरह पे भी, ब्लॉक वगैरह पे भी थोड़ा सा नेदर वाला टिंट है। जैसे कि आपको ब्लेंड जो होता है, ब्लेंडिंग, जैसे ये फॉग जो है वो ब्लू कलर का फॉग है, ना कि ये फॉग है। ये थोड़ा सा ब्राइट इनफ है आ, कि थोड़ा सा रेड रेड, यानी कि हर तरह पे आपको वो टाइप का फॉग मिलेगा, मतलब कम है, मतलब बस आपको महसूस होगा कि ये है, देख सकते हो। और ये लाइट में इसमें थोड़ा सा ऑरेंजिश हो जाता है अगर लाइट एक्स्ट्रा है तो। बाकी ये टेक्सचर्स इतने अमेजिंग है, देख सकते हो। वेनिला के साथ आपको रिसोर्स पैक का भी ये मिलेगा, मज़ा मिलेगा कि Haptic Shaders नाम है इनका, और बहुत अमेजिंग है सारे के सारे। इसमें देख सकते हो, स्काई देख सकते हो, इतना अमेजिंग है कि आपको और थंबनेल वगैरह में भी बहुत ईजीली, अगर मैं ऊपर जाके दिखाऊँ तो देख सकते हो। और ये टेक्सचर्स वगैरह भी बहुत इसमें सबसे रियलिस्टिक ये है, देख सकते हो। डार्क जगह पे डार्क है, और आपको स्पूकी जो ये होता है, मतलब थोड़ी से डरावना आपको कुछ करना है, और आपको देख सकते हो वेव्स तो है ही, और ज़्यादा ही वेव है, तो आपको कुछ डार्क इनफ करना है, आपको कोई कासल है जैसे हॉरर कासल कोई थीम है, तो ये सबसे बेस्ट Shaders है कि क्योंकि ये देख सकते हो लाइटिंग वगैरह आपको जहाँ पे ब्लॉक है वहाँ पे लाइटिंग अमेजिंग देख सकते हो। ये हॉरर अभी दो Shaders में कितना अमेजिंग लग रहा था, अभी हॉरर वाली लुक आने लगी है, पर अच्छा है क्योंकि ये Shaders बहुत अमेजिंग लाइटिंग देता है और रियलिस्टिक लाइटिंग है, क्योंकि आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा ब्राइट हो जाता है कुछ कुछ केस में। देख सकते हो यहाँ पे नीचे टेराकोटा इतना अमेजिंग लग रहा है, ये भी मैं कुछ कुछ केसेस में यूज़ करने वाला देख सकते हो। रेडिश टोन है क्योंकि ऊपर लैंटर्न जो है वो येलो और ऑरेंज ये है टोन में है। और वैसे देख सकते हो ये पिंक ये है तो पिंक वाले और पर्पल वाले ये लाइट एमिट करता है, यानी कि जो डिटेल्ड इन्होंने किया है इसमें तो बहुत अमेजिंग है। और ये रेन में थोड़ा सा ब्लैक एंड वाइट हो जाता है, और क्योंकि ये ये है देख सकते हो वेव बहुत अमेजिंग है इसका। इसके आपको ऊपर तो कोई वेनिला वाला ही ये मिलेगा मतलब टेक्सचर, पर आपको वेवी इफ़ेक्ट मिलेंगे अंदर और बाहर दोनों जगह, मतलब वाटर वगैरह में। और देख सकते हो वाइब्रेंट कलर से सारे, ये मजेंटा कलर जो है, मजेंटा फिर पिंक है पता नहीं, देख सकते हो ब्राइट कितना है। और जहाँ पे लाइट है वहाँ पे ब्राइट है, और ये अमेजिंग लगता है मेरे को क्योंकि यह यही ज़रूरी है कुछ लाइटिंग्स में, कुछ बिल्ड वगैरह में। वैसे सारे टेक्सचर्स बहुत अमेजिंग दिखते हैं क्योंकि देख सकते हो आपको फेडेड वाला लुक भी आता है अगर आप ऊपर से फ्लाई कर रहे हो, क्योंकि बारिश का टाइम है, आपको ये चलेगा ही, फेडेड लगेगा ही। अगर मैं वेदर क्लियर करके दिखाऊं और ये करके दिखाऊं, एक मिनट, टाइम टाइम को सनराइज़ करके दिखाऊं तो भी आपको जो सन वाला टेक्सचर है वो बहुत अमेजिंग देख सकते हो। मून का टेक्सचर देख सकते हो आप, किसी प्लानेट की तरह दिखता है, और आपको सन वाला टेक्सचर देख सकते हो, रियलिस्टिक सन वाले शेडोज़ और ये सारे हैं, देख सकते हो ये कितना अमेजिंग लाइटिंग लगता है दिन के टाइम। और आपको कोई थंबनेल वगैरह बनाना है, फिर बड़े बिल्ड्स में आपको अमेजिंग लाइटिंग होगी तो आप ये वाले Shaders भी यूज़ कर सकते हो क्योंकि बहुत अमेजिंग है और फेड लुक भी आता है, देख सकते हो। कितना वैसे बहुत, अगर आपको अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा तो मैं बनाऊंगा वीडियो। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी दोस्तों? वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करो। मैं आपको मिलता हूँ ऐसे किसी नई वीडियो में, क्योंकि आ, क्या है कि मेरे को पता कोई आइडिया नहीं आप Shaders वाले वीडियोस चाहते हो नहीं चाहते हो, आपको पसंद आएगी। अगर मैं अगर ये तो तीन Shaders है जो मैं यूज़ करता हूँ, देख सकते हो कितने अमेजिंग स्काई है यार इसका। आ, और we leaves भी देख सकते हैं कितना वीवी है। तो मेरे को कोई आइडिया नहीं कि आप कैसा रिएक्ट करोगे और आपको पसंद आएगा। अगर आएगी तो कमेंट सेक्शन में बताना, वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि मेरे को तभी पता चलेगा ना। और आ, मैं फिर अगर अच्छा रिस्पांस रहा तो मैं बताऊंगा आपको कि कैसे फाइव और ten top ten shaders, top five shaders भी मैं लाऊंगा। देख सकते हो अगर इन वाटर टेक्सचर देख सकते हो इन साइड बहुत अमेजिंग है, ब्लूइश है और डार्क हो जाता है, ठीक है। और सब्सक्राइब करो यार चैनल को, ठीक है, क्योंकि हमें फटाक से समझो करो, ठीक है। Bye bye bye.